सो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं दाल चाट। तो चलिए देखते हैं इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले मैं ले रही हूँ इसके लिए मूंग की धुली हुई दाल। यह है मेरे पास एक कप मूंग की धुली दाल। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये दाल नॉर्मली हमारे घर में अवेलेबल होती है, तो इस दाल को हम धो के यूज़ करेंगे बाद में। इसके अलावा हम ले रहे हैं हींग, रेड चिली पाउडर, मेरे पास ये है जीरा दो tablespoon, salt as per taste, एक टमाटर है, दो हरी मिर्च है, लहसुन और प्याज भी है मेरे पास जिसे हम छील कर यूज़ करेंगे बाद में। मैं ले रही हूँ दो नींबू और थोड़ा सा धनिया, यह है एक कप धनिया। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की recipe. तो सबसे पहले गैस पे रखेंगे कुकर को और इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल। आप कोई सा भी वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और इस ऑयल को करेंगे हम गरम। तो अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून जीरा और साथ ही में मैं डालूंगी वन फोर टीस्पून हींग और इसे कुक करेंगे तब तक जब तक ये हमारा ज़ीरा क्रैकल नहीं होता। ज़ीरा क्रैकल हो चुका है तो अब हम डाल रहे हैं इसमें हमारी दाल जिसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया है पानी से। तो अब हम डालेंगे इसमें सॉल्ट एज पर टेस्ट। और अब बारी है इसमें पानी ऐड करने की। हमने एक कप दाल ली है तो हम दो कप पानी इसमें ऐड करेंगे। इन सब चीज़ों को करेंगे अच्छी तरह से मिक्स और इस प्रेशर कुकर का लिड बंद करके हम इसे कुक करेंगे हाई फ्लेम पे अराउंड थ्री टू फोर विसल्स आने तक। तो जब तक हमारी दाल कुक हो रही है तब तक हम बाकी की प्रिपरेशंस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लहसुन और प्याज को छील लेंगे। प्याज को एकदम बारीक काटेंगे और टमाटर को भी एकदम बारीक बारीक काट लेंगे। इसके अलावा हमारे पास जितनी भी चीज़ें बची हैं जैसे कि हरी मिर्च, नींबू, धनिया, हींग, रेड चिली पाउडर, जीरा, इन सब चीज़ों को हम डालेंगे एक साथ मिक्सी के जार में और बना लेंगे उसका एकदम फाइन चटनी। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते तो आप अवॉइड कर सकते हैं। तो बाकी की प्रिपरेशंस हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं हमने प्याज को एकदम बारीक काट लिया है। एक नींबू को हमने चटनी में यूज़ किया है और एक को कट करके टमाटर बारीक काट लिया है। और साथ ही में हम ले रहे हैं दो से तीन आलू बॉईल करके कट करके। ये एकदम ऑप्शनल स्टेप है, आप चाहें तो आलू की जगह पे हरी मटर या फिर छोले को भी बॉईल कर कर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम ले रहे हैं चटनी, आप देख सकते हैं हमने चटनी एकदम फाइन प्रिपेयर कर ली है। इसी के साथ हम लेंगे बटर जिसे हमने क्यूब्स में कट कर लिया है।
तो ये थे कुछ इंग्रेडिएंट्स। क्योंकि आज दाल को कुक करने के लिए हमने बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं किया है, इसलिए बटर की क्वांटिटी आप पर डिपेंड करती है कि आप कितना बटर यूज़ कर सकते हैं। इस बटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस recipe में, इसलिए बटर को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए अब चेक करते हैं अपनी दाल को और देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। तो हमने प्रेशर कुकर को खोल लिया है, आप देख सकते हैं हमारी दाल एकदम बन के रेडी है। मैं आपको चला के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं हमारी दाल की थिकनेस, ये बहुत ज़्यादा पतली नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है। इस दाल को हम कहते हैं कि घुटी हुई दाल, ये बिल्कुल उसी तरह की दाल है। ये दाल रेडी है, तो चलिए सर्व करते हैं। तो हमने गर्मा गर्म दाल को सर्विंग बाउल में ले लिया है। तो अब हम इस पर डालेंगे हमारे उबले हुए आलूओं को। आप आलू को साइज़ छोटा या बड़ा अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसके ऊपर जाएगा बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर भी डाल देंगे हम, और इसके ऊपर जाएगी हमारी चटनी। हम चटनी को थोड़ा सा थिक रखते हैं क्योंकि थिक चटनी का टेस्ट एक तो बहुत अच्छा आता है और दूसरा ये जो चटनी है वो गार्निशिंग का भी काम करती है। तो चटनी को थोड़ा सा थिक रखिएगा। इसी के साथ हम डालेंगे थोड़ा सा प्याज इसके ऊपर और थोड़ा सा टमाटर भी डालेंगे ताकि ये देखने में और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। इस पर जाएगा ये बटर का क्यूब। तो हमारी अब चाट बनकर बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर या फिर चाट मसाला भी डाल सकते हैं ताकि ये और ज़्यादा टेस्टी हो सके। सो फ्रेंड्स, हमारी गर्मा गर्म दाल चाट बनकर बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। हमने इस पर एडिशनल कुछ भी नहीं डाला है क्योंकि चटनी में हम ऑलरेडी सब कुछ डाल चुके हैं। तो इस चटनी को अच्छे से मिक्स करिए और इंजॉय कीजिए ऐसे ही, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। हमारी हेल्दी दाल चाट बनकर बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए, इसे इंजॉय कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ मैं शेयर कर सकूं आपके साथ हर रोज़। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे। Bye bye.